हाई एवरिवन वेलकम टू माई चैनल दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ मॉस्ट इंपोर्टेंट 25 कोशन्स ये कोशन्स आपके किसी भी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट रहेंगे तो चलिए गाइस सिरू करते हैं फर्स्ट कोशन से कोशन्स फर्स्ट बारत के पहले मुख्य चुनावायुक्त कौन है अप्शन ए शुशिल चंद्रा अप्शन बी गिरिश चंद्रमूर्मू सी सुकुमार सेन डी सुनिल अरोडा अगर इस कोशन्स का आंसर आपको पता है तो कमेंट करके बताइए इसका सही आंसर क्या होगा गाइस इसका सही आंसर है ऑप्शन सी सुकुमार सेन दोस्तो बारत के वर्तमान मुख्य चुनावायुक्त शुशिल चंद्रा है जो की इस पत पर 13 अप्रेल 2021 से कारिरत है इससे पहले सुनिल अरोडा थे और पहले मुख्य चुनावायुक्त जो मैं आपको बता चुका हूँ सुकुमार सेन है चलते हैं अगले कॉशन्स पर कॉशन टू विश्व कैंसर दिवस कब मनाए जाता है उप्शन A 8 फर्वरी उप्शन B 4 मार्च उप्शन C 8 मार्च उप्शन D 4 फर्वरी तो इसका स़ह आंसर है उप्शन D 4 फर्वरी चलते हैं next question पर विश्वो वन्य जीर दिवस कब मनाय जाता है option A, 1 March option B, 12 March option C, 3 March option D, 24 फरवरी तो इसका सही answer है option C, 3 March question 4 बारत के वर्तमान CAG कौन है option A, राजीव महर्शी option B, गिरिश चंद्र मूर्मू option C, वी अन कॉल option D, आर के सीना तो इसका सही answer है गिरिश चंद्र मूर्मू फ्रेंट्स गिरिश चंद्र मूर्मू भारत के चवदूए CAG है इससे पेले थे राजीव महर्शी दोस्तों CAG का पूरा नाम नियंतरक महालेखा परिक्षक है चलते हैं अगले questions पर बंग बंदू के नाम से किसे जाना जाता है अगला question भारत की पहली रामसर साइट कौनसी है option A त्योकर जील option B सामबर जील option C चिलका जील option D ले जील तो इसका सही आंसर है चिलका जील भारत की पहली रामसर साइट चिलका जील है चलते हैं अगले questions पर राष्ट्रे मददाता दिवस कब मनाय जाता है option A चोईस जनवरी option B पच्चिस जनवरी option C 22 मार्च 22 मई option D चोईस मई तो इसका सही जवाब है option B पच्चिस जनवरी चलते हैं next question पर भारत का सबसे छोटा राष्ट्रे उत्यान कौन सा है गीर राष्ट्रे उत्यान ब्लैक बग साउध बटन तो इसका सही आंसर है option C साउध बटन आपको बताना चाहूँगा कि साउध बटन बारत की केंदर शाषित परदेश अंडमा नेव निकू बार में इस्ति थे जिसकी स्थापना 1987 में हुई थी और आपको यह चीज और बता देता हूँगी भारत का पहला राष्ट्यूत्यान हैली नेशनल पार्क है जो उत्राकंड में है जिसका वर्तमान में नाम बदल कर जिम कारबेट कर दिया गया है चलते हैं अगले कोश्चन्स की तरब बारत की पहली महीला लोगसभा इस्पिगर कौन थी ओप्शन ए सुमित्रा माजन ओप्शन बी सरोजनी नाइडू ओप्शन सी मीरा कुमार ओप्शन डी रमा देवी तो इसका सई जवाब है मीरा कुमार बारत की पहली महीला लोगसभा इस्पिगर मीरा कुमार थी और वर्तमान में बारत के लोगसभा इस्पिगर है ओम बिडला चलते हैं अगले कोश्चन्स की तरब बारती नेपोलियन की उबादी किसे दी गई है आप्षण A चंद्रगुप्त मौर्य, आप्षण B समुद्रगुप्त, आप्षण C हर्षवर्दन, आप्षण D अशोक तो इसका सई आंसर है आप्षण B समुद्रगुप्त समुन्द्र गुप्त का भार्ची नेपोलियन की उपदि दी गई है और आपको बता दू कि समुन्द्र गुप्त को इतियास में 100 युद्धो का विजेता भी का जाता है चलते हैं अगले कॉस्चन्स की तरब निम्न में से किस अनुचेद का संबन्द पंचायती राज से है औप्शन A अनुचेद 243 औप्शन B अनुचेद 324 C अनुचेद 124 औप्शन D अनुचेद 233 तो इसका सई आंसर है औप्शन A अनुचेद 243 243 में पंचायती राज से संबन्द तथे दिये गए है और अगर आपसे पूछ ले कि कौन सी अनुची पंचायती राज से संबन्द थे तो दोस्तो ग्यारवी अनुची पंचायती राज से संबन्द थे और बारवी अनुची नगरी निकाई से चलते हैं अगले questions पर राजस्थान की किस जील को रामसर आदर भूमी की सूची में शामिल किया गया है option A पिछोला जील, option B आनसागर, option C सामबर जील, option D डल जील इसका सई आंसर है option C सामबर जील सामबर जील को राजस्थान की रामसर साइट की सूची में शामिल किया गया है अगला question भारत की पर्थम बहु देश्य परियोजना किस नदी पर बनाई गई है option A कावेरी नदी, option B गंडग नदी, option C दामोदर नदी, option D यमुना नदी तो इसका सई आंसर है दामोदर नदी अगला question महत्मा गंड़ी को राश्ट्र पिता की रूप में उल्लेक सबसे पहले किस ने किया था option A सुभाश चंद्र बोस, option B जवार लाल नेरू, option C वल्लब भाई, पटेल, option D इन में से कोई नई इसका सई आंसर है, option A सुभाश चंद्र बोस, शुभाश चंद्र बोस ने गंड़ी जी को राश्ट्र पिता की रूप में 1944 में सिंगापूर रेडियो से सम्मुदित किया था अगला question, काजी रंगा राश्ट्र पार का है, option A पस्चम बंगाल, option B असम, option C मेगाले, option D मिजोरम तो इसका सई आंसर है, option B, असम, काजी रंगा राश्ट्र उद्यान असम में इस्तित है, जो की एक सिंग के गंड़े के लिए प्रसिद्ध है अगला question, राश्ट्र विज्ञान दिवस किस दिन मनाय जाता है, option A, 21 जनवरी, option B, 21 मार्च, option C, 28 फर्वरी, option D, 23 मार्च तो इसका सई जवाब है, 28 फर्वरी, 28 फर्वरी को राश्ट्र विज्ञान दिवस मनाय जाता है अगला question, राजस्थान के किस तीरंदाज को अरजुन पुर्सकार मिला है, option A, शामलाल मीना, option B, लिंबाराम, option C, ये दोनों option D, इन में से कोई नहीं तो इसका सई आंसर है, option C, ये दोनों राजस्थान में, तीरंदाजी में, अरजुन पुर्सकार, शामलाल मीना और लिंबाराम को मिला है आपको बता दो कि अरजुन पुर्सकार की शुरुवात 1961 में की गई थी चलते हैं अगले कर्षिन की तरफ भारत का सबसे लंबा राष्टी राजमार्क कौन सा है? option A, NH44 option B, NH1 option C, NH2 option D, NH10 तो इसका सई आंसर है, NH44 तो दोस्तो, NH44 भारत का सबसे लंबा राष्टी राजमार्क है जिसका पूरू में नाम NH7 था वर्तमान में इसका नाम NH44 कर दिया गया है चलते हैं अगले कोशन्स की तरफ हीरा कुन बान किस नदी पर इस्तित है? option A, रिहन नदी option B, महा नदी option C, स्वन रेखा नदी option D, भार्गवी नदी तो दोस्तो आपको बता देखी हीरा कुन बान बारत की महा नदी पर इस्तित है जो कि भारत का सबसे लंबा बान है हीरा कुन बान बान बारत के उडिसा में इस्तित है अगला कोशन्स परमाणू रियेक्टर में प्रियुक्त इंदन है option A, कोईला option B, पैट्रोल option C, जलने वाली गैसे option D, यूरेनियम guys इसका सई जवाब है यूरेनियम चलते हैं अगले कोशन्स की तरब दोस्तों अगर आपको यह क्लास अच्छी लगी हो तो कमेंट और लाइक करना न भूलें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें चलते हैं अगले कोशन्स की तरब question number 21 प्रतिवर्ष हाती मौसव कहां मनाये जाता है option A, जैपूर option B, श्री गंगा नगर, option C, जोदपूर, option D, अजमेर तो guys इसका सई आंसर है option A, जैपूर प्रतिवर्ष हाती मौसव जैपूर में मनाये जाता है इस मौसव में हात्यों को साजा के तयार करके लाये जाता है यह जैपूर का प्रसिद्ध मौसव है चलते हैं अगले questions पर दादा साहेप फाल के पुरसकार की शुरुआत कब हुई? option A, 1963 option B, 1966 option C, 1979 option D, 1970 तो comment करके बताइए इस questions का सई आंसर क्या है? इसका सई आंसर है 1971 1971 में दादा साहेप फाल के पुरसकार की शुरुआत हुई थी अगला question तेरत आली नत्य किस प्रदेश का नत्य है? option A, राजस्थान option B, मद्धिपर्देश option C, 36 गड option D, सिक्किम तो इसका सई आंसर है राजस्थान दोस्तों आपको बता दो कि तेरत आली नत्य राजस्थान राज्य में किया जाता है जो की राम देव जी के मेले का प्रसिद नत्य है और यह नत्य कामड़या जाती के लोगों द्वारा किया जाता है कामड़या प्रत्न किस्तापना राम देव जी के द्वारा किये गई थी चलते हैं अगले कोशन की तरफ ब्लेक पेगोडा किस प्रदेश में हैं? ओप्शन A. उडिशा ओप्शन B. आंद्र प्रदेश ओप्शन C. केरल ओप्शन D. तमिलनाडू गाइज इसका सही जवाब है ओप्शन A. उडिशा आपको बता दू कि ब्लेक पेगोडा कोणार के सूरी मंदिर को कहा जाता है जो कि उडिशा राज्यमें इस्तित है दोस्तो आज का आखरी कोशन अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो कमेंड करके बताईए ताकि आगे भी हम आपके लिए और अच्छे-च्छे कोशन की क्लासे ला सकें आज का लाज कोशन कोशन नमबर 25 राजस्तान का किशनगर इसकूल किसके लिए प्रसिद है और आजस्तान की किशनगर से लिए प्रसिद शेली है धन्यवाद दोस्तों अगर आगे भी ऐसे ही कोशन की क्लासे देखना जाते हो जुड़े रही है हमारे चैनल से तो मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक यू जय बारत जय हिन